नमस्कार मैं दिनेश अलफा क्लासिस पे आप लोग को स्वागत करता हूँ मैं ये बैच और ये मैं ये कोर्स उन लोगों के लिए स्टार्ट कर रहा हूँ जो किसी कारण वस अपने फाउंडेशन पे अच्छी तरह से पकर नहीं बना पाए है फिर भी मन में जिग्यासा है मुझे आयाइटी के तरफ बढ़ना है कॉम्टेटेव एक्जाम निकालना है NTSC या ओलंपियार निकालना है या कोई भी निशनल लेवल का एक्जाम मुझे किलियर करना है तो वो उस चीज के लिए चाहिए आपको एक प्री विल्ट प्लांड फांडेशन हा पिरी विल्ट प्लांड फांडेशन उन लोगों के लिए मैं ये कॉर्स स्टार्ट कर रहा हूँ हलाकि ये कॉर्स उन लोगों के लिए भी हेलफुल है जो अपना फांडेशन पर पकर बनाना चाहते हैं बेसिक क्लियर करना चाहते हैं किसी इक्जाम को क्लियर करने के लिए आपको बेसिक आना चाहिए इसी सब चीज को ध्यान में रखने के लिए मैंने जो टॉपिक स्टार्ट किया है वह सिंपल टॉपिक चूज किया है और यह बेसिक है स्टार्टिंग का हैiro system of number system the number system system क्या है आखीर ये number किन-کिन्वे सभ Only John हुआ है ला जो ही नमबर हम पड़ रहे हैं 12 माइनड़ अखिरकार इसका विल डिफाइंड 7 क्या है मैं अभी जो आप लोग को बताने जा रहा हूं वो will define system है इसी आप ध्यान रखेंगे किसी भी competitive exam के लिए ये helpful है किसी भी competitive exam के लिए पूरे number system को दो divide में बाटा गया है पूरे number system को एक real वो जो वास्तविक संख्या है और दूसरा imaginary ध्यान रहे number system को दो ग्रूप में डिवाइड किया गया है एक real और दूसरा imaginary मुझे जो up to class 10th up to class 10th real में ही पढ़ना है imaginary की बात class 12 में करेंगे 11th और 12th में करेंगे onward 11th के बाद करने का मतलब class 10 तक अब तक हमें real पे अच्छी तरह से पकर बना लेगा मैं उमीद करता हूं यह वीडियो देखने के बाद आपको जरा सा भी डाउट नहीं रहेगा यह नंबर क्या होता है आप confused नहीं कर पाओगे हर साल हर साल बच्चे हजारों बच्चे तैयारी करते हैं लेकिन उनमें से कुछ का है exam clear हो पाता है क्यों क्यूंकि उनका basic clear ही नहीं हो पाता आखिरकर यह number system है क्या हम लोग इसे छोड़ देते हैं ignore कर देते हैं और किसी चीज़ को ignore करोगे तो उसक अनमर का दो पाइट एक रिष्णल और दूसरी इरेस्टनल को इसन फिर इफे न फिर फिर से इसनल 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 में जांते हीं हो जैसे रूट्ट्यू रूट्ट्टि यह सब न और डिचनल नमबर रेसनल नमबर का फिर दो टैप हो जाता है मैं इच एन अवरी का डिफिने प्लस जो भी कोश्चन प्रिविएस इयर में आया आ चुका है कम्टेटिविजा में उसे भी मैं सॉल्ब कराऊंगा इसनल नंबर का दो पार्ट एक क्या फ्रेक्ष्णल ऐढस समझ में आ रहे हैं बिलकुल समझ में आ रही है कि तो आते तो सब को है बट सिस्टेमाटिक वी में हम उसे कंपाइल नहीं कर पाते हैं और फ्रेक्शन फ्रेक्शन का भी सब डिविजन होता जिसे प्रूपर फ्रेक्शन इंप्रूपर फ्रेक्शन मिक्स्ट फ्रेक्शन मैं सभी टैप को लिख के आपको बताता हूं मैं सभी टैप को लिख के बताता हूं कि फ्रेक्शन में क्या कहाएगा एक तो प्रूपर फ्रेक्शन आएगा प्रूपर फ्रेक्शन इंप्रूपर फ्रेक्शन इंप्रूपर फ्रेक्शन इंप्रूपर फ्रेक्शन मिक्स्ट फ्रेक्शन है बस मिक्स्ट फ्रेक्शन तक है इंटीजर इंटीजर में जैसे से आगया होल नंबर नेच्रलन नंबर निगेटिव नंबर इवह नंबर यह सब किस में आता है इंटीजर में क्यों हम इंटीजर को एक सेपरेटली सलाइड में लिखें इंटीजर कि इंटीजर को किस-किस होल नंबर में होल नंबर में होल नंबर में और होल नंबर के बाद नेचुरल नंबर निगेटिव नंबर और सारा भी बता सकते हैं और ले मिले लो और नंबर मिल्यू ये सब क्या इंटीजर का सब टाइप हैं पर नंबर अनबर में मिल्यां नंबर नंबर होग और требập लोग में सब्सक्राइम और थे Him तो अभी तक नहीं आया जिसमें हम लोग अक्सर परिशान होते हैं तो परिशान होने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि अब जो आप चैनल को फालो कर रहें को कौन सा चैनल है दिने समय अलफा क्लास वह आपके सारे डाउट को फिलियर कर देंगे मुआ और एक नियानी नमबर देखेenh hybrid ब्रहेक्ट नमबर मिरुक्त syllables में प्राइब collagen यो अगर बिचले वीड्यो देखे होंगे ना आध़ लेवल का उसमें ये सब कराया गया है ना ऐया सब कांपोजिट नमर जिसका च्ट यह भड़ा और से ज्यादा दूट हो जैसे 468 पर परफेक्ट नंबर जोड़ नंबर का प्रफेक्ट नमर परफेक्ट नमर देख्थ दूट्चिस गठां जेसे सिक्स हुआ इसका जिसका फैक्टर जोड़ने पर नमबर आ जाए जैसे ट्वेंटीएट को करोगे एक करोगे टूएट करोगे फॉर एड करोगे फॉर्टीन एड करोगे तो तो कि टूरी 777 1014 1448 जिसका फैक्टर को एड करने पर खुद को छोड़ करके वह तो नमबर क्या हो गया फर्फेक्ट नमबर ना इक्जाम में हां हाला कि इसी बार इसी बार इसी आपका एंटी यसी एक्जाम में यह कुछा था आपता वीच आफ फॉलोईंग वीच आफ दा बाफ़ालॉइंग एक एच परफेक्ट नमर कुन सा है बच्चा तो हल्के में ले लेता है परफेक्ट नमर को क्या समझ लेता है परफेक्ट स्क्वाइर नमर में दिया रहा था नाइन दिया हुआ था और अप्षेक्ट नमर कुन सबस्चा है यह माल के चलाता है बट वो तू गलत पर्फेक्ट नमर क्या होता है पिछले चले पर्फेक्ट नमर वैसा नमबर जिसका फैक्टर को एड़ करने भी सिक्स आ जाएगा तो यह पर्फेक्ट और पर्फेक्ट स्क्राइब नमबर में बहुत अंतर है कि यह सब रहात अभर भी अभी मैं जो भी पढ़ाओंगा इस यह रील नमबर इमेजनरी नमबर इस सब्सक्राइब इन्टीज फ्रेक्शन में वही कहानी पुरूपर फ्रैक्शन मिक्स पुरूपर फ्रैक्शन इन्पूर फ्रैक्शन आप लोग में सुच्छेंगे सब्सक्राइब करना ना चाहिए इसी सब चीज को मैं देखते हुए हैं बच्चे की तैयारिंग नहीं कर पाती है उसके उसके बाद जो प्रिप्रेशन करते हैं उसका फाउंडेशन तो आता है नहीं है इसलिए यह सब सुच के मैंने इसलिए फाउंडेशन बैच सब्सक्राइब करते हैं इसे निच्राल नंबर से किसी चीज़ को हलके में नहीं लेना है समय है समय रखते हुए पढ़ लेंगे कोई परसानी नहीं होगा ना हमको न आपको एक स्वाइड में एक चीज़ डिफाइंड करेंगे इस निच्राल नं कि निच्राल नंबर सबसे छोटा डिफ्रेंशन क्या है काउंटिंग नंबर इसको निच्राल नंबर है कि मैं बता नहीं सकता हूं साव यह सब बहूत इंपूर्टेंट है हद से ज्याज़ा इंपूर्टेंट है काउंटिंग नंबर जैसे एक दो तीन इसका नेच्राल नं कि अगर इसको कोई भी चीज़ को ब्रैकेट में लिखना हो एक सिट का लाता है विल डिफान जिसे एक दो कि जो भी राव के हैं ना उसको सेट में पियाद रखना यह याद रखना यह सी टाप का से था कि अ लाउन हो गया होन अब कर फुटर का क्या होना होता confus मैं पढ़ाया हूं वर्ट मैंने सोचा क्यों नफांडेशन का बैच्च स्टाट कर रही रहा हूं तो उसमें यह भी बता दिया जाए आपको पता नहीं है यह सब होते हुए हम किस लेबल तर पढ़ाई को ले जाएंगे अगर इसी नेचरल नंबर में हम जीरो एड़ कर इंग्लिश में डिफिनेशन क्यासे लिखोगे इफ वी इंक्लूड जीरो एमंग देनेचरल नंबर इट विकम्स होल नंबर ना एक एक क्विस्चन का जवाब दोगे ट्रू याफ पल्सान ट्रू याफ पल्स ना टू थीरी टू थीरी कलास में तो बहुत टू फाल्स खेल कि इज और कोल नंबर है और सीकेंट है एवरी कोल नंबर है कि इज और निच्राव नंबर हलाकि मैंने इसमें आपको कॉंसेप्ट बता चुका हूं ताब आप आपकी कंफ्यूजन होने की कोई कोई गुंजाइस ही नहीं बनता है ना अगर हम पिछले स्लाइड वे बात करे अबरिन नंबर 12245 कि अबर प्रॉम नंबर का को सा नंबर जीरो इस नौट इना नेच्रल नवर डेट वह एवरी नेच्राव डेगा। क्यूंकि होवाल नंबर का फैंट प्रॉन रिक्ट पर इसमें आपके हैं इतना है तो आपके दिच्छ नंबर हैं अबरे जहां गर every whole number is a natural number गलत है क्यों जीरो इज होल नमबर है बट है नॉट निट्रल नमबर यहां तक बात समझ में आ गए हां आ गए कि तो निक्स टाइम बरबाद किये हुए टाइम बरबाद किये हुए नहीं ताइम बरबाद नहीं करते हुए गलत बोदिया इंटेजर कि अगर के इंटीजर क्या हुआ देखो पहले वन का टू था था फूर था इसमें अगर हम जीरो इंक्लूड कर दिये तो यह क्या बन गया है इंटीजर क्या होता है नंबर है सिंक्लूडिग जीरो एंड नीगेटीव और कांटिंग नमर इसकॉल इंटीजर को बबो किसे यह करते हैं इंटीजर को यह तो जैदिनोट करते हैं नहीं से डीनौर करते हैं Boss झार में निस्ट इंटीजर तो हो रहें गया और इंटीजर देखे तो इसमें से कुछ क्या है पोजिटिवटीव इंटीजर देखे तो यहां से यहां क्या बन Быई यह क्या बनिया साथने उजी और यह क्या बन गात्रों hear पूछोगे जीरो क्या है पोजेटीव है की नीगेटीव है जीरो क्या जीरो दूदवात समझते हो जब हम लग बच्चा में खेल खेला करते थे देख दूदवात रहता है हुआ खेलेगा तो बट वो खेल का पाट नहीं है कोई भी पनिस्मेंट मिलता है तो उस को आप फेल से वह बाहर रहेगा दूदभात मतलब वह एवरीटिंग में रहेगा इधर रहे तो भी उधर रहे तो विजसे किरकेट में एक प्लेयर रहता है जो दोनों तरफ से खेंगाइब लग मानोब कुल पेलेगी तुम्हारे में बच गया एक इन पाइनिंग नहीं करेगा एक दुनों में खेलेगा हम लग में कि है कि यहां तक तो साथ सही था एक नन नीगेटिल क्या होता नन नीगेटिव पतान है यह छोटा साथ टुवेल्स तक आपका पिछाना नान नीगेटिव नहीं है नन नीगेटिव क्या इंटीजर इंटीजर क्या जीरो वन टू ठीरी और इसका नीगेटिव ले लो अब क्या करना है अब क्या करना नन नीगेटिव जो जो नीगेटिव नहीं है तो यहीं नहीं नन नीगेटिव इंटीजर तो नन नीगेटिव इंटीजर में जीरो भी आ जाता है नन नीगेटिव इंटीजर ना जीरो से 123 is called non-negative number है सब्सक्राइब आ गया है कि दिफिनेशन भी लिखना चाहूँए दसेट 010 इसेट अफ नन नीगेटिव सकते हूं दसेट हुआ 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 है यह क्या हो गया नन नीगेटिव इंटेजर है निक्स्ट इस रिसनाल नमर है हम सब बच्चे इसको इतना हल के सब्सक्राइब तो ही मिले ले लेते हैं न इस नोर हीव लें तो क्या हुआ हुआ है हम से हम्ना है तो यह नमबर In Do The Form Of By publik ।ंव्क्न नीचे नज पंवह जीरो नहीं होता है तक लग क्या है पी एंक्यू आर-े इंटीज अग्याज दोतीन देशनल नमर के एक्जांपल सोच अपने मन में सोच लिए और फाइव हो गया इट हो गया इसमा ति नीचे में भी वन है और जिरो जिरो के नीचे में भी वन है यह सब और लॉब जितना भी नेचुरल नमबर वह सब क्या है रिशनल नमबर ना कि जितना भी नेचुरल नमबर जैसे 1 2 3 इसको भी तपी वाइक्यू के फोर में लेखे सकते हैं बिलकुल लेख सकते हैं ना जैसे 1 1 1 नेचुरल नमबर is a rational नम्बर नहीं हो गया और जीरो इज अल्सो और जीरो इज अल्सो और इसनल नम्बर वाइब कर दिडिटेन एस जी डिवाइब कि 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 इसनल नम्बर पर चलें कि जिसको पीवाइब क्यू फ़र्म एक्सफ्रेस नहीं कर सकते हैं वहीं तो सब्सक्राइब वक自 ृटर्म एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं अगर यहीं दे Every comments नकार है ऑन अन्द बेसिघ्म के साची के सा Baptist Two का होगा राख और और ये ले लिखानौ ऑनौ के रिच्LEट मर्ड़ा या तो पुरापुरा पूरा कट जाएगा टर मिनेट कर जाएगा तर सुर्फीट क्सपा निदे तो पुरापूरा पूरा है दिसी मेलेकसफेंसन या तो पुरा पुरा कट जाएगा नहीं तो नहीं तो रीपीट करेगा नन टर्मिनेटिंग रुमाल यह क्या अब कि it नहीं पुर्य-पूरा कटेगा और नहीं कि यह पोलने में एक्टामपल अभी तरहन देता हूं अ कि NOTR Era साभिस में पुर्य पूरा कटेगा ही लिए हैं जैसे टुम्हारा एक्जामपल हो गया है जैसे जैसे कितना सब्सक्राइब सब्सक्राइब पूरा-पूरा तो कट नहीं रहा है बट क्या है रिपीट कर रहा है तो रिपीट कर रहा है उसे एसे लिख सकते हो तिरी पर रहा है या तो पूरा-पूरा कट जाए जैसे पूरा-पूरा कट जाए नहीं तो नन टर्मिनेट करें और रिपीट करें टेक्जाम में कोस्चन क्या आया था देखो तो क्वेस्चन ऐसा आया था वीच आफ दाफ फॉल्वाइंग कि फॉल्वाइंग कि इज एडिश्नल रंबर कि अप्शन ए में इसने 0.3 किए जीरो कॉयंन थिरिए थिरी थिरInstit कि आपंशन दी में कि का होगा कि क्या होगा और सिटान दी में ने लुक्त में लो रूट रिखलो आरपाय लंग लो छी में और ऑपसटी में बहुत गोट की कि हैं आद जति जर्ट से मारण के चलाता है लेकिन असान है बहुत भी एंसी है तुम लोग में से कोई सोच रहा होगा बाइस बटा साथ पाइका यह बाइस बटा साथ क्या अप्रोक्सिमेट वैलू है इसलिए ट्वेंटी टू बाइस सेवन इज रेस्टनल पट पाइस इजिशनल इस सब बेसिक बेसिक चीज याद रहेगा तभी तो आगे भर पाओगे जीवन लुपी चक्र में ना यहां तक साथ होगा कर डी रकव बताएगा अब एनगी डिटीजर अव्यक्रीय इसाफ हम अभी बता देते हैं और अब अब उस समझ पर कहां तक समझें देखो अब यहां तक समझें देखो रिशनल बता दी इसनल बता दी अब कहां पर रियल पर चले हैं तब डियल बता देता है कि अग्याद Humanoi 11 का फरस्ट चैप्टर नकाकमेड़ नरे नबर तो परली टेंटैं तक तो पुरा पहल ले कि आ तो ढटन लांबर एन इसनाल नामबर कंबाइड दो प्र। ईसनल और को कंबाइड कर दो क्या बनागे हाक इदी अन स्थरी एक डियifter निंब्र ष्टन बार the rational number and irrational number combined together for the real number about this root 3 2 plus root 3 the real number the original limit the real number the real number you have to see the answer . do को देख चुका है जो एरियल है अब बात आच चुकी वही कलास्टू बदा इभैन नमबर जिसमें दू से भाग लग जाए वह इभैन नमबर नमबर विच इस डिवीजिवल वाइट तू और नमबर विच इस डिवीजिवल वाइट तू हमें तो डिफिनेशन लिखने की उम्र रही नहीं ना कॉंसेप्ट पर ना और कुश्चन है अप्लाई करना है दू का डिवीटी का रूल क्या आता है वो सारे संख्या जिसके लास में जिरो दू चार छे आठ यह सब संख्या है अम तीन लिख रहे हैं इसमें से कौन सा और यह कौन सा है आए कौन सा यह क्या हो गया यह ओड हो गया वन लास्त मेंत यह क्या हो गया और हो सब यह सब यह सब काम की बात काम की बात क्या है प्राईम नमबर हाँ प्राइम निकालते हैं तो इसमें हम आपको काम का बात बताएंगे वो क्या काम का काम का बात बताएंगे वो देखिए काम का बात क्या बताएंगे आप देखके दंग रह जाईएगा हाँ आई गरेंटी अगरेंटी लेता हूं आप देखके दंग रह जाईएगा नो प्राइम नंबर क्या होता है इसके साथ साथ जब क्वेस्ट्टन जो कराऊंगा ना हूं प्राइम नंबर वह है डिफनेशन ना एक्सेप्ट वन इच निच नंबर विच डिवीज़वा अनली वान विच डिवीज़बल वाई विच डिवीज़बल वाई एक्जेक्टली टू एक तो रहेगा वण और इच इटसेर्फ कि प्राइम हो गया जैसे आपका एक्जांपल के लिए डिवन हो गया डिवन क्यों कि इसका ये तो एक से कटेगा नहीं तो एक तीरा से कटेगा 11 या तो 1 से कटेगा नहीं तो खुद 11 से कटेका रहे है टो इदो ओनली इभ्हन which is Prime और नंबर के बात क्या हता है कि यह कुछ यह यह प्राइम नंबर से क्वेस्टन हर बार कर और यह रबार कि अगर कर बास। आपको प्राइम नंबर का प्राइम नगर का एक बार एकजाम में पूछ दिया था सम ओफ वन डिजिट प्राइम नंबर सम ओफ वन डिजिट प्राइम नंबर कि एक डिजिट का जो भी प्राइम नंबर है उसको एड़ करके बताए कितना होगा कि वन यह निज्नाट प्राइम ट्राहिं ट्री प्राइम फार नहीं और सींसप्राइम नहीं है एक tavalla मुंग यह एधिन kend के कितना 5000 सब्सक्राइब है कितना हुआ सटरह तीन दूब 25-25 अफिसर सम अफ वन डिज प्रैम नुमर कितना हो गया深 AD Study मैं इस अकुछिटुनग जैम में आता है सम आप लिज प्रैम नूबर स्टम प्रैम नमबर कितना है एक सस तक इतना है तो हम दो तीन रिवीव लिख देते हैं उसी आप ध्यान में रखेगा एक्जाम में कहां तक धूंडते रहिएगा ना तक फर्स्ट रिव्यू क्या है देयर आर कि 25 कि प्राइम नंबर कि अप्टू है और हॉंडड़ कितना प्राइम नंबर है 25 प्राइम नंबर दो सब्सक्राइब कि देयर आर इसका दोगुना मत कर देना भववई इसा कुछ नहीं होता है युनिट्री मेर्ट एक सब्सक्राइब तो दूसर तक ना पचास है इनुवेटी में डाता है कि इनुवेटीव खुद में रिसार्च करने लगते हो दियर आर 46 प्राइम नंबर इसे आप लग ध्यान में रखिए प्राइम नंबर कि अप्टू है तो मैं हुंबर के कुदू है हुंबर में क्या है देयर आर प्राइम नंबर कि अप्टू है फिप्टी तक आपका कितना प्राइम नंबर है आप उसको कांट करके के लीख लिज bogya 23 वो गया उसके बाद 75 वो गया इन हो गया थर्टीन खर्टीन के बाद 70 हो गया 19 हो गया 19 के बाद 29 के बाद 30 किंसे हो गया 37 हो गया 37 के बाद कितना 41 234 नान नहीं 46 47 47 यह सब क्या हो गया 50 के अंदर कितना 123456789 10 11 12 13 14 15 यहां लिख सकते हो कांटिंग एक वार देख लेह नान नूर तो देर विप्टीन प्राइम नंबर अप्टों 5050 कितना 15 पंदर रहां एक दो तीन चार चार इदर चार चार आठ आठ आज दूस दूसेघ्लार प्राइम नपर कहां मौवर्फ पचास तक पंदरह प्राइम नंबर एक सब तक 25 है और 200 तक 46 इसके आगे नहीं पुषता है से मैं लिक है दो वन इस नाइधर प्राइम नर कंपोजिट वन इस नाइधर प्राइम नर कंपोजिट तो इस प्राइम है यह इंपोर्टर नहीं है इवन है यह इंपोर्टेंट प्राइम नर को कुछ यादा ना प्राइम है यह इवैं है यह इंपोर्टेंट है इसी तरह मैंने ट्राइम करा मπαराें लाद रहा है Tube कितना प्रायम नंबर ट्रोल प्रायम कितना प्रायम नंबर हनो से तुमको करते को घंती कहां तक आता है कि हम न की अब ऐसे मतल Taco को सब रहा है टुटल प्रायम नंवर कितना इंफाइना थे मत्तल आन्न गिंथा तो प्राइम टूइंप और प्राइम और प्राम्ट रिपलेट यह सोच रहा हूं वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोगों डिसकस करूंगा क्या कू प्राइम टूइन प्राइम प्राइम ड्रिपलेट कंपोजित नंबर येस आज के लिए इतना ही थैंक्यों कि अगर कोई डाउट हो ताप हमें इस मेल पर कर सकते हैं ये दिनेश एस है है फिसे लिख देता हूं दिनेश is SPJ141 at the date email.com thanks have a nice day wait for another next video thank you jahend झाल झाल